भारत विभाजन की तरासदी, हर तरफ तराहिमाम तराहिमाम, हत्याएं नूट और बलादकार, इंसानियत घुटनों पर बैठ कर दया के भीख मांग रही थी, इस विभाजन ने नजाने कितने भारत्यों की जिंदगियां उजाड डाली, इन सब के बीच एक दस साल का लड़ करवाया गया रिफ्यूजी कैम्प, जहां पर जितनी जगह नहीं थी, उतने सरनार्थी थे, सब के सब लाचार और मजबूर, इसी रिफ्यूजी कैम्प में मनुच कुमार के भाई का जन्म हुआ, जिसका नाम रखा गया कुकु, लेकिन वो काफी कमजोर और बिमार था, अ मनुच कुमार का बालमन यह समझ नहीं पा रहा था कि उन्हें किस बात की सजा मिल रही है, जो एवटाबाद में इस्तित उनके गाउं जंडियाला शेरखा को छोड़ कर दर-दर के ठोकरे खाने पड़ रही है, पिता दिन भर रोजी रोटी के जुगाड में मारे मारे फिर में थे, एक दिन जब ऐसा ही दंगा भड़का तो अस्पताल में उपस्तित सभी डॉक्टर्स और नर्सेज अपनी जान बचाने के लिए बेस्मेंट में अंडरग्राउंड हो गये, पर मा के सिरहने बैठे मनोज टस से मस न हुए, उस दिन मा की तभियत कुछ जादा ही खर और बिमार कुक्कु की सांस भी धीरे धीरे धीमी पड़ती जा रही थी, मा ने कहा कि जाओ किसी भी तरह डॉक्टर्स को बुला लाओ, मनोज कुमार पूरी अस्पताल में डॉक्टर्स को आवाज देते रहे, पर जवाब में कोई आवाज नहीं सुनाए दी, कुछ मनोज कुमार को अंदर तक हिला दिया, उस दिन न जाने मनोज कुमार के पास इतना बल कहां से आगया कि उन्होंने लाठी उठाली और बेस्मेंट में जाकर डॉक्टर्स नर्स जो भी मिला उसकी पिटाई कर दी, कुक्कु को लेकर पिताजी जमना किनारे पहुँचे और उसे जलान जली दे दी, दो महिना का मासुम कुक्कु पानी के नीचे डूपता जा रहा था, जिसे देखकर पासी खड़े मनोज कुमार को ऐसा लग रहा था कि उनका भाई नहीं बल कि वो डूब रहे हैं, उस शाम को पिताजी ने मनोज कुमार को अपने सर पर हाथ रखव इसी फैक्टरी में अच्छे पदपर कारी रत थे, उसी के अनुभों का इन्ही फायदा मिला, और दिल्ली में इन्ही एक फैक्टरी में सुपरवाजर के तोर पर काम मिल गया, इसके बाद उनकी फैमली दिल्ली में इस्तित राजिंदर नगर में जाकर बस गई, इसी दोरा मनुझ कुमार की छोटी भेल ललीता और राजीव का जन्म हुआ मनुझ धीरे धीरे बड़े होते गए और इसी दौरान उन्होंने दिलिप कुमार साहब की साल 1947 में आई जुगनू देखी इस फिल्म के अंत में दिलिप कुमार की मिर्तिव हो जाती है इसके कुछ महिनों के बाद मनुझ कुमार ने दिलिप कुमार साहब की एक अन्य फिल्म साल 1948 की सहीद देखी इस फिल्म में भी दिलिप कुमार की मिर्तिव हो जाती है उन दिनों मनुझ कुमार बमुश्किल 12-13 साल के रहे होंगे उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था की एक आदमी जो की पिछली फिल्म में मर गया था वो फिर से कैसे जिन्दा हो सकता है और फिर से इस फिल्म में भी मर गया उन दिनों मनुझ कुमार को फिल्मों के बारे में कुछ खास नहीं पता था आखिरकार उन्होंने अपनी मा से पूछा की मा वो कौन लोग होते हैं जो मरकर भी जिन्दा हो जाते हैं मा का जवाब था बेटे वो फरिष्टे होते हैं इसी वाक्य ने मनुज कुमार की जिन्दगी बदल दी और उन्होंने ठान लिया कि उन्हें भी एक फरिश्ता बनना है इस तरह से मनोज कुमार की फिल्म में देखने का सिलसिला चल निकला और इसी दोरान उन्होंने दिलिप कुमार की एक अन्य फिल्म साल 1948 की सबनम देखी इस फिल्म में दिलिप कुमार के किरदार का नाम मनोज कुमार था इस नाम से मनोज कुमार काफी परभावित हुए और ठ दोरान वो अपने माता पिता से संसकार सीखते हुए इसकुलिंग पूरा करके कॉलेज तक जा पहुचे। कॉलेज था उन दिनों का सबसे प्रसिद्ध हिंदु कॉलेज। यहां आकर उन्होंने पढ़ाय के अलावा खेलकूद और रंगमंच में भी भाग लेना शुरू किया। मनुषकुमार खेलकूद में काफी अच्छे थे। खास करके किरकेट और होक्की में दिल्ली के आसपास उनके जोड का कोई खिलाडी न था। इन्हीं दिनों मनुषकुमार के जीवन में उनकी प्रेमी का ससी गोश्वामी भी आई। जिनके साथ मनुषकुमार का घुमना फिरना और सिनेमा देखना खूब हुआ। अभी कॉलेज खत में ही हुआ था कि मनुषकुमार के जिन्दगी ने करवट बदली और उनकी मुलाकात अपनी फूफी के बेटे लेखराज भाकरी से हुई जो की फिल्मों में ही सक्रिये थे। तथा अपनी फिल्म तांगे वाल के निवते पर मनुषकुमार बंबई जा पहुचे। पहले च्छा महने तो इन्हें लेखराज भाकरी से या पूछने की हिम्मत नहीं हुई की मुझे फिल्मों में कब रोल मिलेगा। पर एक दिन उन्होंने हिम्मत करके पूछी लिया। पर सामने से जवाब आया की अभी सा रोल मिला। यहां विडम बना देखिए कि उन दिनों इनकी उम्मर कोई 17-18 साल की ही रही होगी। इसके बाद लेखराज भाकरी ने अपनी अगली फिल्मों शहारा और चांदनी ने मुझे कुमार को 3-3-4-4 सेन दिये। बहराल अभी तक ये नायक नहीं बन पाए थे। इस दोरान मुझे कुमार अन्य निर्माता निर्देशकों से भी रोल की मिन्नते करते रहे। एक दिन भगवान ने इनकी सुन ली और इन्हें मुख्य नायक के तोर पर पहली फिल्म मिली काँच की गुडिया। फिल्म के निर्माता निर्देशक थे हर नाम सीह रवेल जिन मैं था साल 1961 का। इसके बाद आई मुझे कुछ अन्य फिल्में जैसे कि पिया मिलन की आस सुहाग सिंदूर रिष्मी रुमाल आदी का भी काफी बुरा हसर हुआ। इनके फिल्मिक कैरियर में बड़ी उपलब दी रही साल 1962 की विजय भट निर्देशित हर्याली और रास्त फिल्म सिल्वर जुबली हीट रही। इसके अगले कुँछ सालों में मनुझ कुमार ने कई फिल्में तो की पर वो या तो जा तो ओसत रही या फिर फ्लॉफ हो गई। अब मनुझ कुमार को एक अदद हीट फिल्म की तलास थी। जो की पूरा हुआ साल 1964 में जाकर। फिल् अस्थान पर रही तथा गुम्नाम और शहीद करमसा आठवा और ग्यारावा अस्थान पर रही थी यह साल मुनुश कुमार के केरियर का टर्निंग पॉइंट सावित हुआ कहा जाता है कि इन फिल्मों के डारेक्टर भले ही कोई और हो पर इनके निर्देशन में मुनुश कु पत्थर के शनम, अनिता और उपकार इन में से फिल्म उपकार ऐसी फिल्म रही जिसने मुनुश कुमार के देशभक्ती फिल्मों के कारवा को आगे बढ़ाया इस फिल्म में मुनुश कुमार के किरदार का नाम भारत था और यह नाम लोगों के जहन में कुछ ऐसा रचा ब या बलकी इसका निर्देशन, कहानी लेखन वा समाद लेखन करके इतिहास रच दिया या एक ब्लोकबस्टर फिल्म साबित हुई तथा कमाई के लिहाज से उस साल पहले अस्थान पर रही इसने उस साल के लिए आयोजीत फिल्म फेर अवार्ट्स और नेशनल फिल्म अवार्ट्स में पूरुषकारों के जड़ी लगा दी थी इसके अगले ही साल 1968 में मनुझ कुमार के जीवन का सबसे बड़ा सपना सच हुआ और इन्हें अपने आदर्श दिलिप कुमार सहाब के साथ काम करने का मौका मिला यह फिल्म थी आदमी अब तक मनुझ कुमार को एक अभिलिता, लेखक और निर्दसक के रूप में काफी प्रसिद्धी मिल चुकी थी अब बारी थी इनके प्रोडूशर बनने की उनका यह ख्वाइस जल्दी ही पूरा हुआ साल 1970 की फिल्म पूरब और पश्चिम से इनकी पुरानी देशभक्ती फिल्मों की तरह यह भी खूब लोग पिरी हुई इसके बाद इन्होंने कभी भी पीछे मुणकर नहीं देखा और साल दर साल एक से बढ़कर एक फिल्मों का निर्मान वो निर्देशन किया जिनमें शामिल रही साल 1972 की शोर 1974 की रोटी कपड़ा और मकान 1981 की करांती आदी इस दोरान मनुश कुमार ने अन्नी निर्माता निर्देशकों के साथ भी काम करना जारी रखा और बैमान, सन्यासी तथा दसनमरी सरिखी बेहदी काम्या फिल्मों में काम किया पर वो कहते हैं न की संसार परिवर्तन सिल्टा का दूसरा नाम है और मनुश कुमार इस से अच्छूते कैसे रहते अता असी के दसक तक आते आते इनका उम्र और कैरियर दोनों ढ़लने लगा बात करें इनके पारिवारिक जीवन की तो इनकी शादी अपने कॉलेज के दिनों की प्रेमिका शसी गोश्वामी से ही हुई इनके दो बेटे हैं विशाल और कुनाल गोश्वामी इनमे से विशाल ने गायक और कुनाल ने अभिनेता बनने की कोशिस की पर दोनों ही अपना कैरियर बनाने में असफल रहे इसके अलावा मुनोश कुमार ने अपने छोटे भाई राजी गोश्वामी को भी साल 1983 की फिल्म प्रेंटर बाबू से लॉंच करने का परियास किया पर उनका भी एक नायक के तोर पर कैरियर कुछ खास नहीं रहा बैरहाल अभिनेता के तोर पर मुनोश कुमार के अंतिम फिल्म रही साल 1995 की मैदाने जंग और निर्दिशक के तोर पर इन्होंने अंतिम फिल्म बनाई साल 1999 की जैहिंद 24 जुलाई 1937 को जनमे मनोश कुमार आज 83 वर्स के हो चले हैं इने बेस्ट एक्टर, डारेक्टर और रैक्टर के कई पुरुषकारों के अलावा पद्म भुषन और दादा साहिफ फाल के अवर्स जैसे सम्मान भी प्राप्त हुए हैं मनोश कुमार हमीशा अपने दर्शकों को अन्य दाता मानते रहे हैं तथा सफल जीवन जीने के लिए एक ही मुलमंत्र देते हैं कि खूब नेहनत करो बस यही सफलता का एक मात्र कुंजी है तो यह थी मनोश कुमार सहाब के जीवन पर हमारी एक विसेश प्रस्तुती उमीद है कि यह वीडियो आपको बेहधी पसंद आई होगी अगर आप अपने किसी अन्य पसंदिदा अभिनेता या अभिनेतरी पर ऐसे ही दिल्चस्प वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके आवस्य बताए फिलाल इस वीडियो में यहीं तक मिलते हैं ऐसे ही किसी अन्य रोचक वीडियो में धन्यवाद